पर हिर राजे और देश का विकास हो सकता है उक्ताशे के विचार मुखे मंत्री भुपेश बकेन ने व्यक्त किया है वे लोकवानी कारेकरम में स्वास्थे एवं मातरी शक्ती वीश्य पर आम जंता के स्वालों का जवाब दे रही थे मुखे मंत्री ने कहा कि विभावों के समन्वे से राजे में गजुलाई महा से बच्चों में कुपोशन एवं महिलाओं में एनीमिया के विरोध अभियान चलाया जा रहा है अभियान के तहट बच्चों एवं महिलाओं को अतिलिक्त पोशन दिया जा रहा है वहीं गरामिडों एमम सलम शेतर में रहने वालों के लिए मुख्य मंतरी सलम गरामिन स्वस्थ क्लीनिक संचालीट किया जा रहा है मुख्य मंत्री ने बच्चों को कुपोशन वुक्त करने राजे में संचालित NRC के सुचारू संचालन के निदेश दिये हैं उन्होंने राजे के सभी NRC भवनों की मरमत कराने को कहा है ताकिन केंदरों का लाब बच्चों को मिल सके मुख्य मंत्री ने स्वास्ते विभाग में अमलों की भट्टे की कारेवाई की विस्टी जानकारी थी उन्होंने खैरागड के सीविल अस्पताल में मरीजों के लिए 50 विस्तर अस्पताल बनाने की गोश्टना की है मुखे मंतिने स्वास्ते विभाग के अधो सर्चना विकास की जानकारी देते हुए बताया कि राज्ये में पांस सामुदाइक, दस प्रात्मी को पच्चिस नए उप स्वास्ते केंदर बनाने का प्रावधान बजट में शामिल किया गया है। पातर युवाओं को रोजगार का आफसर मिलेगा। आशंका पर योजिना की छात्रा कुमारी दिव्यानी तुल्सी वह मुस्कान ने कहा कि जच्चा बच्चा के स्वास्ते को बहतर बनाने के लिए राज्ये शासन द्वारा किया जा रहा प्रियास सारहानी है। आशे ही लेटेस को बहें पाने के लिए बैल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें। घंने वादी।